Hello everyone, कैसे हैं आप सब। मैं हूं Akshay Kumar और आप देख रहे हैं sedative doctor. तो आज के इस वीडियो में हमारे डिस्कशन का टॉपिक होने जा रहा है atrial septal defect, जिसे हम शॉर्ट में ए एस डी कहते हैं या फिर आम भाषा में इसे हम dil me ched hona कहते हैं। इस पर आ, मैंने लगभग एक साल पहले एक वीडियो बनाया था, उस पर बहुत सारे लोगों का ये क्वेरी था, ये रिक्वेस्ट था कि इस पर एक फिर से वीडियो बनाया जाए, थोड़ा और डेप्थ में इसका डिस्कशन किया जाए। तो आज मैं इस वीडियो के बारे में अच्छे से आपको बताऊंगा कि ये ए एस डी यानी dil me ched क्यों होता है, ये कैसे होता है, क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं इसमें, और एट लास्ट सबसे ज़रूरी क्या ट्रीटमेंट है इसका, कैसे इसे ठीक किया जा सकता है। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का डिस्कशन atrial septal defect या फिर dil me ched hona. तो इस atrial septal defect को समझने से पहले हम ये समझते हैं कि हमारे हार्ट का स्ट्रक्चर कैसा है अंदर से। इसके बाद हमें ये कंडीशन समझने में काफ़ी आसानी होगी, काफ़ी मदद मिलेगा हमें। तो ऐसा है कि हमारे हार्ट के अंदर, हमारे दिल के अंदर चार चेम्बर्स होते हैं। दो बड़े चेम्बर्स होते हैं, दो छोटे चेम्बर्स होते हैं। छोटे चेम्बर्स ऊपर में प्रेजेंट होते हैं जिसे हम एट्रियम कहते हैं, और बड़े चेम्बर्स नीचे में प्रेजेंट होते होते हैं दो, जिन्हें हम वेंट्रिकल्स कहते हैं। तो जो राइट साइड में होगा उसे हम राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल कहेंगे, जो लेफ्ट साइड में होगा उसे हम left atrium and left ventricle कहेंगे। अब हमारा राइट और left part of the heart है, ये दोनों बिल्कुल अलग तरीके का ब्लड कैरी करता है। जैसे जो हमारा right side of the heart है, जो हमारे हार्ट का दाहिना हिस्सा है, वो चाहे राइट एट्रियम हो या राइट वेंट्रिकल हो, right side of the heart में हमेशा अशुद्ध ब्लड, इम्प्योर ब्लड या फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कह सकते हैं आप, वो कैरी करता है हमारे हार्ट का राइट साइड का हिस्सा। एट the same time जो हमारे हार्ट का लेफ्ट साइड का हिस्सा है वो लेफ्ट एट्रियम है और लेफ्ट वेंट्रिकल है। इन दोनों में हमेशा प्योर ब्लड यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऐसा खून जिसमें ऑक्सीजन का मात्रा ज्यादा हो, वो खून यहाँ प्रेजेंट होता है। यही खून पंप होता है जो हमारे पूरे बॉडी में सर्कुलेट करता है, जिससे हमारे बॉडी के हर एक लोकेशन में, वो हर एक ऑर्गन में, हर एक सेल तक ऑक्सीजन सप्लाई होता है। अगर इस लेफ्ट पार्ट में कुछ गड़बड़ी आती है तो फिर खून पंप नहीं हो पाएगा, खून पंप नहीं हो पाएगा तो वो हमारे बॉडी के हर एक हिस्सों में ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पाएगा। तो ये एक कॉमन स्ट्रक्चर है हमारे ह्यूमन हार्ट का। अब देखिए, मैंने आपको अभी बताया कि दो छोटे चेम्बर्स होते हैं ऊपर में जिसे हम एट्रियम कहते हैं, एक राइट एट्रियम है और दूसरा लेफ्ट एट्रियम है। तो इस राइट और लेफ्ट एट्रियम के बीच एक दीवार होता है जो कि इन दोनों को सेपरेट करता है, इन दोनों को अलग अलग करता है। उस दीवार को हम कहते हैं inter atrial septum. ठीक है, फिर से बताता हूं, राइट और लेफ्ट एट्रियम, दाहिना और बाएं साइड का जो एट्रियम है, इन दोनों एट्रियम को एक दीवार है जो इन दोनों को अलग करके रखता है। उस दीवार का नाम है इंटर एट्रियल सेप्टम। ठीक है, तो ये atrial septal defect जो है वो उसी दीवार का डिफेक्ट है जो कि राइट और लेफ्ट एट्रियम को सेपरेट कर रहा है यहाँ पे। ठीक है, उस राइट और लेफ्ट एट्रियम को सेपरेट करने वाले दीवार में अगर कुछ छेद है, अगर कोई होल है, तो उसे ही हम atrial septal defect कहते हैं या फिर आम भाषा में dil me ched hona कहते हैं।
क्लियर। ऐसे जो हमारा वेंट्रिकल है, बड़ा वाला चैम्बर नीचे, उन दोनों के बीच का जो दीवार है उसे हम इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम कहते हैं। होल वहां भी हो सकता है, उसे हम वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट कहते हैं। पर atrial septal defect सबसे कॉमन है, सामान्यतः हमें ये atrial septal defect ही देखने को मिलता है। क्लियर। अब ये जो होल है एट्रियम और दोनों एट्रियम के बीच का जो दीवार है, जो इंटर एट्रियल सेप्टम है, उसके अंदर ये जो होल है ये अलग अलग साइज का हो सकता है, ये वेरी कर सकता है। किसी पेशेंट में हो सकता है कोई ज़्यादा बड़ा साइज हो, किसी में छोटा साइज हो। जहाँ छोटा साइज होता है, बहुत माइन्यूट साइज होता है, उस केस में ऐसा देखने को हमें मिलता है कि वो धीरे धीरे खुद ही रिकवर कर जाता है, वो अपने आप वो जो होल है वो होल बंद हो जाता है। क्लियर। और सबसे बड़ा बात यहाँ पर यह है कि ये लाइफ में आगे चलकर होने वाली बीमारी नहीं है। जैसा कि हमारे पास हाइपरटेंशन है, हमारे पास Heart Attack है, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन है, तो ये सब बीमारियां हैं, ये जीवन में आगे चलकर एक एज के बाद ये बीमारियां होती हैं। पर हमारे जो atrial septal defect और dil me ched hona, ये जो बीमारी है ये कंजेनाइटल बीमारी है, यानी कि ये बचपन से ही मौजूद रहता है पेशेंट में। ठीक है, जन्म के समय से ही होता है। ऐसा नहीं होता है कि जन्म के समय से हार्ट बिल्कुल सही था, कोई होल नहीं था और लाइफ में बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल बाद अचानक से एक होल हो गया, ऐसा पॉसिबल कतई नहीं है। ये कंजेनाइटल बीमारी है, अर्थात कि जन्म के समय से शिशु के दिल में ये होल प्रेजेंट हो सकता है। क्लियर। अब देखिए ये होल कैसे बनता है, ये होल कहाँ से आ गया, होल तो होना नहीं चाहिए था, ये होल आया कहाँ से? तो इसका कारण यह है कि जब जो मदर प्रेग्नेंट होती हैं, कोई लेडी प्रेग्नेंट रहती हैं, तो उनके यूट्रस में जो बच्चा इम्प्लांटेड रहता है, जो फीटस होता है, तो ड्यूरिंग the fetal life जब वो अपने माँ के गर्भ में होता है बच्चा, उस समय उसके हार्ट में बहुत सारी ओपनिंग्स होती हैं, बहुत सारे ओपनिंग होते हैं ब्लड के फ्लो के लिए। क्लियर। जो कि धीरे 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 वो ओपनिंग बंद होते हैं और वो सेप्टम यानी कि दीवार का रूप ले लेते हैं। पर अगर किसी कारणवश वो जो ओपनिंग थे, वो जो दरवाजा, वो वो, वो जो बहुत सारा रास्ता था ब्लड के फ्लो होने का, किसी कारणवश अगर वो बंद ना हो तो फिर वो एक कंजेनाइटल बीमारी हो जाता है, जिसे हम atrial septal defect या फिर dil me ched hona कहते हैं। पर यह क्यों होगा? माँ के गर्भ में है बच्चा, वो तो धीरे धीरे बंद होना चाहिए था, वो सारे रास्ते, वो सारा होल बंद होना चाहिए था, तो क्यों बंद नहीं होगा? तो इसका बहुत सारा कारण है। सबसे कॉमन कारण है कि अगर मदर किसी तरह के ड्रग पे हैं, वो ड्रग आ, किसी मदर को कोई बीमारी है, अगर मदर को कोई न्यूरोलॉजिकल बीमारी है, या फिर मदर किसी भी तरह का कोई सीडेटिव ड्रग्स ले रही हैं, या फिर मोस्ट कॉमन रूबेला का इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो इन सब कारणों से ऐसा देखा जाता है कि ये एबनॉर्मेलिटी बच्चे में आ रही है। या फिर अगर मदर का डाइट सही नहीं है, डाइट एक प्रेग्नेंट वुमेन में बहुत सही होना चाहिए, अगर मदर का डाइट सही नहीं है तो उस कारण से भी ये कंडीशन हमें देखने को मिल सकता है।
क्लियर? अब वो जो दीवार हमारे पास है उस दीवार में कहां पर छेद है, जो हमारा इंटर एट्रियल सेप्टम है उस सेप्टम के किस पार्ट पे होल है, उस बेसिस पे इस atrial septal defect यानी कि dil me ched hona या जो कंडीशन है इसे दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला कंडीशन, अगर उस दीवार उस इंटर एट्रियल सेप्टम के सबसे निचले हिस्से में अगर होल है तो उसे हम प्राइमम कहते हैं, ओस्टियम प्राइमम कहते हैं उसे हम। क्लियर? और अगर वो जो होल है उस दीवार के बीच में है, centre of the wall, centre of the inter atrial septum, तो फिर उसे हम ओस्टियम सेकेंडम कहते हैं। इन दोनों में से हमारा सेकेंडम सबसे कॉमन है, सेकेंडम बहुत देखने को मिलता है, प्राइमम उतना कॉमन नहीं है। और हाँ, एक बात जरूर याद रखिएगा कि जितने भी डाउन सिंड्रोम के पेशेंट होते हैं, जितने भी डाउन सिंड्रोम के बच्चे होते हैं, उनके अंदर इस प्राइमम का खतरा बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि ऐसा जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि जनरली ये होता है मदर के कोई ड्रग, मदर के डाइट्स के कारण, पर बहुत सारे केसेस में क्रोमोसोमल डिफेक्ट के कारण भी ये देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये था एक इंट्रोडक्शन कि हमारा ये atrial septal defect क्या होता है। अब इसमें सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे जरूरी बात यह है कि सिम्टम जरूरी नहीं है कि आपको दिखेगा ही पेशेंट के बॉडी में। बहुत सारे केसेस में होता है ऐसा कि सिम्टम्स नहीं दिखता है। अगर जब होल का साइज काफी कम रहे, बहुत माइन्यूट होल है, तो सिम्टम काफी कम रहता है। बहुत सारे केसेस में तो वो खुद ब खुद रिकवर भी हो जाता है, वो अपने आप होल बंद हो जाता है। क्लियर? या फिर अगर होल है भी तो जैसे जैसे उस बच्चे का रिक्वायरमेंट बढ़ेगा, बॉडी के अंदर ब्लड रिक्वायरमेंट बढ़ेगा, फिजियोलॉजिकल चेंजेस आने शुरू होंगे, तो उस कंडीशन में सिम्टम्स आना शुरू हो सकता है। सिम्टम्स में सबसे पहला तो बच्चे का सांस फूलेगा, सांस लेने में परेशानी होगी, बार बार रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होगा। जब कभी भी हम स्टेथोस्कोप आला लगाकर बच्चे के दिल की धड़कन को सुनेंगे तो वहां पर हमें पहला साउंड क्लियर सुनाई देगा, दूसरे साउंड में थोड़ा सा घरघराहट होगा और एक तीसरा एक्स्ट्रा साउंड सुनाई देगा जिसे हम मरमर कहते हैं। ये तीसरा साउंड किस चीज का होगा? तो वो जो छेद है उस छेद से ब्लड एबनॉर्मली फ्लो करेगा, उस एबनॉर्मल फ्लो करने का तीसरा साउंड आएगा जिसे हम मरमर साउंड कहते हैं। उसके बाद बच्चे का चेस्ट पेन कर सकता है, बच्चे के पैरों में सूजन आ सकती है, ठीक है। इसके बाद एरिथमिया होता है, इसके बाद एरिथमिया हो सकता है। एरिथमिया कहने का मतलब कि बच्चे का जो दिल का धड़कन है वो रेगुलर एक सही टाइम पीरियड के साथ नहीं धड़केगा। वो ऐसा हो सकता है कि अचानक से बहुत तेज धड़कन हो जाए, अचानक से काफी स्लो हो जाए, कोई एक फिक्स्ड रिदम नहीं होगा बच्चे के धड़कन का, पेशेंट के धड़कन का। तो ये सब कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं इस atrial septal defect के। इसके बाद इसे हम डायग्नोज इन्वेस्टिगेट कैसे करते हैं? तो सबसे पहले तो हम क्लिनिकल सिम्टम्स के अकॉर्डिंग हम आ, समझते हैं कि क्या परेशानियां आ रही हैं बच्चे में, क्या परेशानी है पेशेंट में। उसके बाद हम रेडियोलॉजिकल एग्जामिनेशंस प्रेफर करते हैं इसमें, जैसे echocardiography. Echocardiography is the best way to examine the atrial septal defect. Echocardiography से हमें क्लियर कट पता चल जाता है कि क्या है परेशानी, कितना एम एम का होल है, होल का क्या लोकेशन है, वो प्राइमम है कि सेकेंडम है, सब कुछ हमें पता चल जाता है। क्लियर। उसके बाद हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जाने के लिए ई सी जी भी कर सकते हैं, पर ई सी जी का यहाँ कुछ बड़ा रोल नहीं है इन्वेस्टिगेशन में, मेजर रोल यहाँ पे इकोकार्डियोग्राफी का ही है। Then फिर हम कुछ रूटीन ब्लड टेस्ट्स भी कराकर देख सकते हैं। इसके अलावा जब ट्रीटमेंट के बारे में बात करें तो मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर होल का साइज ज़्यादा बड़ा ना हो, अगर माइन्यूट साइज हो होल का, तो वो खुद ब खुद रिकवर कर जाता है एज के अकॉर्डिंग। पर अगर साइज ज़्यादा बड़ा है, अगर सिम्टम्स ज़्यादा आ रहे हैं, तो उस कंडीशन में हम सर्जिकल अप्रोच लेते हैं। एकमात्र ऑप्शन हमारे पास है, सर्जिकल अप्रोच लेते हैं। सर्जिकल अप्रोच से हम उस होल को बंद करते हैं। हमारे पास ए एस डी डिवाइस भी है, उस ए एस डी डिवाइस से हम जो होल है उस होल को बंद करते हैं, वहां पर ए एस डी डिवाइस इम्प्लांट करते हैं ताकि वो होल बंद हो जाए। ये ये ए एस डी डिवाइस हम कैथेटराइजेशन के थ्रू भी कर सकते हैं या फिर ओपन हार्ट सर्जरी के थ्रू भी कर सकते हैं। और आप में से काफ़ी सारे लोगों का ये सवाल था कि ए एस डी के सर्जरी के बाद क्या लाइफ नॉर्मल होता है? तो जी हाँ, लाइफ बिल्कुल नॉर्मल होता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होती है बच्चे में। आफ्टर सर्जरी कुछ समय मेडिसिन पर रहना पड़ता है ताकि हर एक चीज़ को स्टेबल करके रखा जा सके, पर लाइफ में आगे चल के कोई परेशानी नहीं होती है। जो पेशेंट है वो अपना लाइफ बिल्कुल आसानी से बिल्कुल अच्छे से जी सकता है। क्लियर। तो ये हमारा डिस्कशन हुआ atrial septal defect पे। I hope आप सभी को क्लियर होगा। अगर कोई भी डाउट है, कुछ भी क्वेरी है तो बेशक पूछिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं कोशिश करूंगा आप सभी का जवाब देने का। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए be happy and be safe.